आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। बच्चों, आज हम वर्कशीट नंबर छत्तीस को डिस्कस करेंगे, जो कि शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली द्वारा बनाई गई है। यह वर्कशीट कक्षा छः से आठ तक के विद्यार्थियों के लिए बनाई गई है। बच्चों, यह पंद्रह अगस्त दो हज़ार बीस की वर्कशीट है। बच्चे को यहाँ पर अपना नाम और अपनी कक्षा अध्यापक का नाम लिखना है। जो हमारा हमारी वर्कशीट है उसका टॉपिक है आइए कुछ नया करें। यह वर्कशीट हमें कुछ नया करने के लिए प्रोत्साहित करती है। आओ बच्चों, अब वर्कशीट को पढ़ना शुरू करते हैं। अगर पुरानी चीज़ में ही कुछ अलग जोड़ दिया जाए उसमें नयापन आ जाता है। बच्चों, अगर कोई भी पुरानी सी चीज़ है, अगर उसमें हम कुछ नया जोड़ते हैं तो हम वह हमें नई सी लगने लग जाती है। कुछ नहीं तो घर में अगर हमने अपनी चारपाई, अलमारी आदि को इधर से उधर सजा दिया तो कमरे में नयापन आ जाता है और मन में सुकून देने लगता है। हमें समय समय पर नया और अलग करने की कोशिश करनी चाहिए, लेकिन अपनी ताकत और आयु का ध्यान रखना चाहिए। उसके अनुसार ही नया विचार और काम करना चाहिए। जिन्होंने आगे बढ़कर अलग और नया सोचा है उन्होंने ही दुनिया बदली है। नया करने का तरीका हमारी उत्सुकता, जिज्ञासा, बुद्धि, कल्पना और आनंद को बढ़ाता है। आप भी अपनी उम्र और क्षमता के अनुसार कुछ नया सोचिए और कीजिए। शुरुआत यहाँ से करते हैं। देखिए बच्चों, जो यह पैराग्राफ दे रखा है इसमें आपको कुछ नया करने के लिए प्रोत्साहित किया गया है। इसमें आपको बताया गया है कि आपको जो भी नया करना है वह अपनी ताकत और आयु के अनुसार करना है। जितनी आप में ताकत है और जितनी आपकी आयु है उसी के अनुसार आपको कुछ नया करना है। आप नया कुछ भी कर सकते हो। घर को सजा सकते हो, अपनी चारपाई, अलमारी को इधर से उधर बदल कर उस अपने कमरे में कुछ नयापन ला सकते हो। यहाँ पे कुछ सात बिंदु दे रखे हैं, आपको ये सात के सात बिंदु पढ़ने हैं जो कि हमें कुछ नया करने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। बिंदु नंबर एक, बाएं हाथ से अपने पांच मित्रों के नाम और पता लिखिए। बच्चों, जैसे कि हम दाएं हाथ से तो लिखते ही है, आपको क्या करना, प्रैक्टिस करनी है। बाएं हाथ से लिखना है। बाएं हाथ से क्या लिखना है, अपने दोस्तों के, मित्रों के पांच नाम लिखने हैं।
और उनके पांच पते लिखने हैं। यह सब आपको उल्टे हाथ से लिखना है। देखिए बच्चों, जैसे आप उल्टे हाथ से लिखते हो आपको परेशानी होगी, और जो नाम आप अच्छी हैंड राइटिंग में लिखते हो वह गंदी हैंड राइटिंग में लिखा जाएगा। तो यह कुछ नया कर रहे हो आप। आगे पॉइंट नंबर दो, इन सभी नाम और पते को उल्टे अक्षर और मात्राओं में लिखिए, ठीक वैसे ही जैसे कि सीधे अक्षर को आईने में देखने से दिखाई पड़ता है। देखिए बच्चों, यह तो बहुत ही इंटरेस्टिंग बात है कि आपने नाम लिखे उल्टे हाथ से पहले तो, अब जो भी नाम लिखा है आपने उसको पीछे से लिखना है। जैसे आपने लिखा है अमित, तो पीछे आएगा ता, उसके बाद मी, फिर आ, तमिया। तो ऐसे आपने जितने भी पांच मित्रों के नाम और पांच मित्रों के पते लिखे हैं, अब उनको आपको उल्टे यानी रिवर्स में लिखना है। यह भी बड़ा ही इंटरेस्टिंग काम है, आपको इससे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और मज़ा भी आएगा। अब है बिंदु संख्या तीन, दोनों हाथों से एक आम का चित्र बनाइए एक साथ। आपको बच्चों प्रैक्टिस करनी है कि आपको आम का चित्र बनाना है, तो क्या आप दोनों हाथों का यूज कर सकते हैं? जैसे हम थ्री इडियट देखी थी ना, उसमें दोनों हाथों से लिखता था जो प्रोफेसर था। यह भी बहुत ही इंटरेस्टिंग काम है, आपको दोनों हाथों का यूज करना है और एक साथ आपको एक प्यारा सा आम का चित्र बनाना है। यह भी आपको बहुत कुछ सीखने में और मजा आएगा। अब है बिंदु संख्या चार, सब्जियों के कटे हुए भाग, छिलके, फूलों को रंग में डुबोकर उसमें एक पंक्ति ठप्पा लगाकर बनाइए। बच्चों, जैसे कि आप सब्जियां, जैसे आपके मम्मी पापा जब सब्जियां काटते हैं तो उसमें क्या होता है ना, वो सब्जियों के छिलके होते हैं ना, उनको ले लीजिए और फूलों के रंग में डुबोकर उनको फूलों के रंग में डुबोना है और उसे एक पंक्ति ठप्पा लगाकर बनानी है, एक बिल्कुल लाइन बनानी है। यह भी बड़ा ही इंटरेस्टिंग काम है, इससे भी आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। बच्चों, यह सब एक्टिविटी आपको अपने आप ही करनी है। अब है पर बिंदु संख्या पाँच, पत्तों को चिपकाकर चिड़िया या कोई जानवर बनाइए। बच्चों, जैसे कि जो हमारे पेड़ पौधे उसमें जो पत्ते लगे होते हैं उनको तोड़िए, उनको आपस में ऐसे चिपकाइए कि आप कोई ड्राइंग बना सके। जैसे चिपका कर आपने कुछ चिड़िया का चित्र बना दिया या किसी जानवर और कोई जंगली जानवर या पालतू जानवर का आपने चित्र बना दिया, तो वह चित्र बनाने की कोशिश कीजिए। यह भी बड़ा इंटरेस्टिंग है।
इस काम को भी आपको करने में बड़ा ही मजा आएगा। ये सब एक्टिविटीज़ है जो कि बच्चों को अपने आप ही करनी है, हम यहाँ पर आपको बना के नहीं देखा दिखा सकते। अब है बिंदु संख्या सात, आगे आप क्या नया करना चाहेंगे उनकी सूची बनाइए। अब बच्चों आपको एक लिस्ट बनानी है, एक सूची बनानी तैयार करनी है बिल्कुल, कि आपको आगे क्या कुछ नया करना चाहोगे, कि आपको आगे क्या नया करना है। आपको सोचना है कि आप आगे क्या नया करोगे। तो आप इसमें लिख सकते हो कि अब आगे जो मेरा रूम है उसको मैं और डेकोरेट करूँगा। और आप ये भी सोच सकते हो कि जो घर में जो काफ़ी सजावट का जो सामान है उसको मैं खुद ही बनाने की कोशिश करूँगा। तो कुछ भी आप नया जो आपको करना है उसकी एक लिस्ट बनाइए और उसको करने का आपको प्रयास करना है। बच्चों यह थी आपकी एक्टिविटी सात एक्टिविटी थी आपकी इस वर्कशीट नंबर छत्तीस में। तो बच्चों आज की वर्कशीट में इतना ही था। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।